तेरह में क्या कह रहा है? समीकरण तीन एक्स घटा वाई बराबर पाँच तथा छह एक्स घटा दो वाई बराबर के के कोई हल न हो, कोई हल न हो तो न हो तो क्या करना पड़ेगा? देखो, कोई हल नहीं होने के लिए क्या होना पड़ेगा? कोई हल कब नहीं होता? जब रेखाएँ समांतर होती है। समांतर किस स्थिति में होता है? तो जब b1 बटा b2 बराबर c1 बटा c2 बराबर नहीं होता है। ठीक है, कोई दिक्कत? तो हम यही स्थिति को अप्लाई करेंगे। हम क्या करेंगे, b1 लेते हैं। B1 कितना है? B1 माइनस एक है, है ना, b1 माइनस एक। उसके बाद b2, b2 कितना है? माइनस दो बराबर बराबर नहीं। c1, c1 को कितना है? या तो पाँच है ना, इसको घटा पाँच लिखेंगे। ठीक है, क्योंकि इस पाँच को बराबर के उस पार लेके जाएँगे तो घटा हो जाएगा, क्योंकि ये पाँच जोड़ में है, इस पार आएगा तो घटा में हो जाएगा। उसके बाद सी टू, सी टू मेरा के है तो यहाँ माइनस के लिखेंगे। माइनस क्यों लिखा? क्योंकि इसको बराबर के इस पार लेके आ जाना। वैसे यहाँ नहीं लिखेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, वो अलग बात है। तो ये माइनस माइनस खत्म, ये भी माइनस, ये भी माइनस खत्म हो गया। इस के को हम इस पार लेके आ जाएँगे तो के गुना एक करेंगे तो क्या हो जाएगा? के हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद ये बराबर नहीं लिखेंगे, इस दो को इस पार लिखेंगे तो दो और पाँच को गुना करेंगे पाँच तो नहीं दस, यानी के का मान दस नहीं होना चाहिए, के बराबर नहीं होना चाहिए दस। तो ऑप्शन नंबर देखो, ऑप्शन नंबर सी है ना, ऑप्शन नंबर सी में देखो के बराबर नहीं है दस। जब के का मान दस नहीं होगा तब उस स्थिति में क्या होगा कि ये जो दोनों समीकरण है, इन दोनों समीकरणों का कोई हल नहीं होगा। ठीक है, कोई दिक्कत? चलो।